Hello everyone, welcome to Wifi Education. Wifi Education की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे DELHI POLICE CONSTABLE की सेकंड शिफ्ट के जीएस और कंप्यूटर के क्वेश्चंस, जो कि 27 नवंबर 2020 को सेकंड शिफ्ट में पूछे गए हैं। इस वीडियो में हम 30 प्लस क्वेश्चंस को कवर करेंगे, जिसमें पहले 25 क्वेश्चंस होंगे जो जीएस से पूछे गए हैं। अगले जो 5 क्वेश्चंस होंगे वो होंगे कंप्यूटर अवेयरनेस से, जो इस एग्जाम में पूछे गए हैं। इसके बाद शाम को एक वीडियो आएगा जिसमें हम पहली, दूसरी और तीसरी तीनों शिफ्ट्सों के जो भी करंट अफेयर्स के, जनरल अवेयरनेस के और कंप्यूटर के क्वेश्चंस होंगे उनको हम एक ही सिंगल वीडियो में कवर करेंगे डिटेल में। उस वीडियो को भी आपको जरूर देखना है। ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस होंगे वो बिल्कुल ऑथेंटिक होंगे और वही क्वेश्चंस होंगे जो आपके एग्जाम में एक्चुअल में पूछे गए हैं। सो अब ज़्यादा विलंब ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था, which company is the sponsored company for the IPL 2020। IPL जो हुआ है 2020 का, इसमें कौन सी कंपनी है जो कि स्पॉन्सर्ड कंपनी थी? ये कंपनी है ड्रीम इलेवन। ड्रीम इलेवन जो है ये है स्पॉन्सर्ड कंपनी आईपीएल 2020 में। इसके अलावा आपसे दो क्वेश्चन और पूछे जा सकते हैं आईपीएल से रिलेटेड। सबसे पहले ऑरेंज कैप। ऑरेंज कैप जो है ये जीता है केएल राहुल ने, और जो पर्पल कैप है इसको जीता है कागिसो रबाडा ने। कागिसो रबाडा। ये भी दो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, सो याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था second number question, Kaveri river जो है इसका ओरिजिनेट कहाँ से होता है? ये क्वेश्चन बेसिकली पूछा गया था। ये कर्नाटका से ओरिजिनेट होती है कावेरी रिवर। कर्नाटका जो है इसमें वेस्टर्न घाट पाए जाते हैं। यहाँ पे एक रेंज है जिसका नाम है ब्रह्मगिरी रेंज। यहाँ से ओरिजिनेट होती है एक रिवर जिसका नाम है कावेरी रिवर, जी आप याद रखिए। थर्ड नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following site of Harappan civilizations is not in Gujarat, यानी कौन सी हड़प्पन साइट है जो कि गुजरात में लोकेटेड नहीं है। ये थी ऑप्शन में हमें दी गई थी जो राखीगढ़ी। राखीगढ़ी जो है बेसिकली ये लोकेटेड है हरियाणा में। बाकी जो चार ऑप्शन दिए गए थे, तीन ऑप्शन दिए गए थे, वो सारे के सारे गुजरात से बिलोंग करते थे, जैसे फॉर एग्जांपल लोथल, इस तरह के सारे के सारे जो ऑप्शन थे वो दिए गए थे। बट जो राखीगढ़ी थी वो हरियाणा से बिलोंग करती है और ये गुजरात से बिलोंग नहीं करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फोर्थ नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के बारे में पूछा गया था। बेसिकली इसमें पूछा गया था किसको दिया गया है, यानी आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, पूछा गया था किसको दिया गया है। ये पांच पर्सन हैं जिनको 2020 में यानी 2020 में ये राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया है। सबसे पहले रोहित शर्मा, मनिका बत्रा, रानी रामपाल, विनेश फोगाट और मरियप्पन थंगवेलु, ये पांच पर्सन हैं जिनको 2020 में 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया है। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है ये इंडिया का सबसे बड़ा अवार्ड है स्पोर्ट्स कैटेगरी में। स्पोर्ट्स कैटेगरी में सबसे जो बड़ा अवार्ड है वो है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। ये पांच पर्सन्स को 2020 में दिया गया है, रोहित शर्मा, मनिका बत्रा, रानी रामपाल, विनेश फोगाट और मरियप्पन थंगवेलु। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, Who has become the new emperor of Mauryan dynasty, his father's illness and killed his brothers. यानी इनके द्वारा 99 ब्रदर्स की अपने हत्या की गई थी, उसके बाद ये एम्परर बने थे मौर्यन डायनेस्टी के। इनका नाम पूछा गया था बेसिकली, ये थे अशोका, ग्रेट अशोका, जिनको हम सम्राट अशोका भी बुलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था six number question, world health day जो है ये किस डेट को मनाया जाता है? वर्ल्ड हेल्थ डे होता है 7 अप्रैल को, 7 अप्रैल। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था ब्राजील की कैपिटल पूछा गया था। ब्राजील की जो कैपिटल है वो है ब्रासीलिया। ब्रासीलिया जो है ये है कैपिटल ऑफ ब्राजील। नेक्स्ट एक क्वेश्चन बता रहे थे कि श्रीलंका की कैपिटल भी पूछा गया है, ये भी आप याद रख सकते हो, ये है श्री जयवर्धनपुरी कोटे, श्री जयवर्धनपुरी कोटे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था eighth number question, who is the chairman of the fifteenth finance commission. Fifteenth finance commission जो है जो 2020 से लेकर 2025 तक चलेगा, पूछा गया था इसके जो चेयरमैन बने हैं अभी अभी वो कौन बने हैं? ये बने हैं एन के सिंह। एन के सिंह जो हैं ये बने हैं as the chairman of fifteenth finance commission. Next question पूछा गया था ninth number question, the art of her deal, ये जो है ये बुक ये किस फेमस पर्सनैलिटी की बायोग्राफी है, इसको लिखा गया है मैरी जॉर्डन के द्वारा। ये भी आपसे पूछा जा सकता है नेक्स्ट शिफ्ट में, ये आप याद रखें। The art of her deal जो बुक है इसको लिखा है मैरी जॉर्डन ने, और ये जो जीवनी है बायोग्राफी है वो है मेलानिया ट्रंप की। मेलानिया ट्रंप की बायोग्राफी है जिसका नाम है the art of her deal, और इसको लिखा है मैरी जॉर्डन ने। नेक्स्ट पूछा गया था tenth number question, who is the current coach of Indian hockey team. India की जो हॉकी टीम है इसके करंट कोच पूछे गए थे, प्रेजेंट में कोच पूछे गए थे। इसके जो प्रेजेंट में कोच हैं वो हैं Graham Reid, Graham Reid. Next question पूछा गया था ग्यारह number question, which train is started by Indian Railways in August 2020। अगस्त 2020 में इंडियन रेलवे के द्वारा कौन सी ट्रेन है जो स्टार्ट की गई थी? ये थी किसान रेल। किसान रेल जो थी, पहली जो किसान रेल स्टार्ट की गई थी ये अगस्त में स्टार्ट की गई थी। ये कहाँ से कहाँ तक चली थी? ये चली थी देवलाली से। देवलाली जो है ये महाराष्ट्र में लोकेटेड है और ये एक जगह है जिसका नाम है दानापुर, ये लोकेटेड है बिहार में। ये दो प्लेसेस हैं, इनको कनेक्ट किया गया था इस रेल के माध्यम से जिसका नाम था किसान रेल। देवलाली जो है महाराष्ट्र में है और जो दानापुर है ये है बिहार में, ये आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बारह बारह number question, twelfth number question, Phag जो है ये किस राज्य का फोक डांस है? फाग जो है ये है folk dance of Haryana. Haryana का फोक डांस है जिसको बोलते हैं फाग। एड्स डे पूछा गया था, एड्स डे किस डेट को मनाया जाता है? एड्स डे आप सभी को पता होगा ये मनाया जाता है एक दिसंबर को, एक दिसंबर। अटॉर्नी जनरल के रिलेटेड भी एक क्वेश्चन पूछा गया था। ये सारे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो आपसे पूछे गए होंगे, आप बता देना कौन सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। अटॉर्नी जनरल जो प्रेजेंट टाइम में है वो है के के वेणुगोपाल। के के वेणुगोपाल, इनका जो टर्म है टेन्योर होता है वो फिक्स नहीं होता है, ये आप याद रखें, इनका टेन्योर फिक्स नहीं होता है। और अटॉर्नी जनरल का जो आर्टिकल है वो है आर्टिकल 76, जो हमें इनकी क्वालिफिकेशन वगैरह बताता है, सारा जो क्राइटेरिया इनका वो बताता है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में। उसके अलावा अटॉर्नी जनरल जो होता है ये लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी, दोनों हाउस में से किसी भी हाउस में बैठ सकता है। इनको परमिशन होती है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की को आ, किसी भी सदन में जाके बैठने की, बट ये वोट नहीं कर सकते। यानी ये वोट क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ये किसी भी सदन का मेंबर नहीं होते हैं, इसलिए ये वोट नहीं कर सकते। बट दोनों हाउस में से किसी भी हाउस में जाके ये बैठ सकते हैं अटॉर्नी जनरल। ये सारे फैक्ट्स याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था मीथेन गैस के बारे में। ये जो मीथेन गैस है ये किस प्रकार की गैस है? मीथेन गैस जो है ये है एक मार्श गैस। मार्श गैस है जो कि एक मीथेन गैस है, ये आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 16 नंबर क्वेश्चन, साइंटिफिक नेम्स के बारे में पूछा गया था। बेसिकली यहाँ पे यहाँ पे मैंने तीन के तीन जो हैं साइंटिफिक नेम जो अलग अलग स्टूडेंट्स ने बताए थे कि ये पूछा गया था, ये पूछा गया था, ये पूछा गया था, मैंने तीनों के तीनों जो हैं वो इंक्लूड कर दिए हैं इस वीडियो के माध्यम से। ये सबसे पहले है विटामिन ए। विटामिन ए का जो नाम है वो क्या है? Vitamin A. Vitamin B one जो है सबसे पहला है विटामिन बी वन, इसका जो है वो है थाइम, थाइमाइन। और जो हमारे पास बी नाइन है इसको बोलते हैं फॉलिक एसिड। जो विटामिन ए है इसका जो साइंटिफिक नेम है, यहाँ पे फॉलिक एसिड गलत दिया गया है, इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है रेटिनॉल। ये आप याद रखें, रेटिनॉल जो है ये है विटामिन ए का साइंटिफिक नेम। उसके बाद विटामिन बी वन का जो है वो है थायमाइन, और जो थर्ड है हमारे पास वो है फॉलिक एसिड जो कि है बी नाइन का, जो कि विटामिन बी नाइन का साइंटिफिक नेम है। उसके बाद काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे कि डीएनए की फुल फॉर्म पूछी गई है, काफ़ी बता रहे थे कि ये पूछा गया था डीएनए को इन्वेंट किसने किया है, डिस्कवर किसने किया है। अगर पूछा गया था डीएनए स्टैंड्स फॉर, उसका आंसर होगा डी ऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। अगर आपसे पूछा गया था डीएनए की जो खोज किया वो किसने किया है, उसका आंसर होगा जेम्स वॉटसन और फ्रांसिस क्रिक। ये आप देख सकते हो, जेम्स वॉटसन और फ्रांसिस क्रिक, इन दोनों के द्वारा खोज की गई थी डीएनए की, ये आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था अठारह नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया था what is the pH value of blood. Blood जो होता है, रक्त जो होता है, इसका पीएच बेसिकली मान पूछा गया था वो है 7.4, और इसकी जो रेंज होती है वो होती है 7.2 से लेकर 7.4 तक का, ये आप देख सकते हो। और जो एक्चुअल वैल्यू अगर आपको दी गई होगी तो आपका आंसर होगा 7.4। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 19 number question, which disease caused when the cadmium increase in the water. यानी ह्यूमन बॉडी में जो वाटर होता है अगर उसमें कैडमियम की जो संख्या है यानी कैडमियम इंक्रीज हो जाए उस वजह से कौन सा डिसीज जो है वो हो सकता है। इस आ, इस कंडीशन में जो डिसीज़ होता है वो है itai itai disease. Itai itai disease हो, सक, हो सकता है अगर किसी पर्सन की ह्यूमन बॉडी में कैडमियम जो होता है वाटर में इंक्रीज हो जाए उस समय उस पर्सन को इटाई इटाई डिसीज़ जो है वो हो सकता है, itai itai disease. Next question पूछा गया था 20 number question, when the red ant bites which acid is released. यानी अगर रेड जो आंट होती है, जो कीड़ी होती है, एक प्रकार की चींटी होती है, वो जब काटती है उस समय उसके द्वारा कौन सा जो एसिड है वो रिलीज किया जाता है, वो होता है फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 21 number question, how many years punishment is given if any person try to caught suicide. यानी अगर कोई पर्सन सुसाइड करता पकड़ा जाता है उस समय उसको कितने साल की जो प्रिजनमेंट दी जा सकती है, पनिशमेंट कितने साल की दी जा सकती है, उसको एक साल की पनिशमेंट दी जा सकती है। अगर वो जिंदा बच जाता है, सुसाइड करते वक्त वो जिंदा पकड़ा जाता है तो उसको एक साल की सज़ा हो सकती है। वन ईयर इसका टर्म रखा गया है गवर्नमेंट के द्वारा, ये आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट पूछा गया था बाईस नंबर क्वेश्चन, प्रवासी रोजगार स्कीम जो है ये कब लॉन्च की गई थी? प्रवासी रोजगार स्कीम को लॉन्च किया गया था 20 जून 2020 को, 20 जून। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था तेईस number question, who has received Gulbenkian prize recently. Gulbenkian prize जो है वो किसके द्वारा रिसीव किया गया था रिसेंटली? ये रिसीव किया गया था ग्रेटा थनबर्ग के द्वारा। ग्रेटा थनबर्ग जो हैं इनके द्वारा गुलबेंकियन प्राइज जो है वो अभी अभी जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, एक क्वेश्चन बुक से और पूछा गया था, मालगुडी डेज जो है बुक ये किसके द्वारा लिखी गई थी? इस बुक को लिखा था आर के नारायण ने। आर के नारायणन के द्वारा बुक लिखी गई थी मालगुडी डेज। एक क्वेश्चन था जो पूछा गया था आरबीआई को कब नेशनलाइज किया गया था, ये पूछा गया था। आरबीआई जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसका मुख्यालय है मुंबई में और इसको नेशनलाइज किया गया था एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, नाइनटीन फोर्टी नाइन को ये जो बैंक है नेशनलाइज किया गया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को, ये आप याद रखें। प्रेजेंट में जो इसके गवर्नर है वो हैं शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास जो हैं ये हैं प्रेजेंट में as the governor of RBI, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट दो क्वेश्चन और हैं जो जीके से पूछे गए थे। Who is the Darbari poet of Samudragupta? Samudragupta जो थे इनके दरबारी कवि का नाम पूछा गया था। इनके दरबारी पोइट जो थे उनका नाम था हरिसेन। हरिसेन जो थे ये थे दरबारी कवि समुद्रगुप्ता के, ये आप याद रखें। नेक्स्ट पूछा गया था यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन जो है यूएनओ, बेसिकली यूएनओ पूछा गया था। यूएनओ जो है इसका जो चीफ है प्रेजेंट टाइम में वो कौन है, इसके डायरेक्टर जनरल बेसिकली पूछे गए थे। इसके जो डायरेक्टर जनरल है वो है एंटोनियो गुटेरस, एंटोनियो गुटेरस और इनकी कंट्री है पोर्चुगल, पोर्चुगल देश से एसोसिएट हैं एंटोनियो गुटेरस। और यूनाइटेड नेशंस जो है इसका है मुख्यालय है न्यूयॉर्क में, न्यूयॉर्क सिटी जो है ये है यूएसए में, ये आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं जो कंप्यूटर अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया था what is the full form of ROM. ROM की फुल फॉर्म बेसिकली पूछा गया था। रोम जो है ये स्टैंड करता है read only memory. Read only memory जो है ये है full form of ROM. Next question पूछा गया था रैम के बारे में। रैम जो है ये मैंने आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में डाला है, इसलिए जो रोम पूछा गया है अगर तो रैम भी अगली शिफ्ट्स में पूछा जा सकता है। रैम जो है ये स्टैंड करता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, बट आपसे पूछा गया था ओनली रोम, ये आप याद रखें रीड ओनली मेमोरी, और रैम याद रख सकते हो आप random access memory. Next question पूछा गया था फंक्शन की जो है एफ टू ये किस चीज़ के लिए यूज़ की जाती है? ये फाइल का नेम वगैरह को चेंज करने के लिए यूज़ की जाती है, यानी रीनेम करने के लिए ये जो फाइल है, ये जो फंक्शन की है वो यूज़ की जाती है रीनेम फंक्शन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था Third number question, which of the following is a impact printer. Impact printer जो है वो कौन सा है दिए गए चार ऑप्शन में से? इसका जो राइट आंसर था वो था डॉट मैट्रिक्स। डॉट मैट्रिक्स जो था ये था इंपैक्ट प्रिंटर दिए गए चार ऑप्शन में से। इसका जो राइट आंसर था वो था ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था fourth number question, H T T P जो है इसकी फुल फॉर्म बेसिकली पूछा गया था। एच टी टी पी जो है इसकी फुल फॉर्म है hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol. इसके अलावा आप ये भी याद रखिए H T T P S भी पूछा जाता है काफ़ी बार, ये भी आप याद रखें। इसमें जो एस है वो फॉर्म करता है, यानी इसकी जो फुल फॉर्म है वो है सिक्योर, ये भी आप याद रखें। Hyper text transfer protocol secure, ये याद रखें। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सी शॉर्टकट की है जो कि यूज़ की जाती है सारे के सारे डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करने के लिए। ये जो शॉर्टकट की है वो है control plus A. Control plus A जो है ये यूज़ की जाती है, इसको प्रेस करने से सारा का सारा जो डॉक्यूमेंट है वो सिलेक्ट हो जाता है। अगर पूछा जाए जाए कंट्रोल प्लस सी से क्या होता है, उसका आंसर होगा कंट्रोल प्लस सी जो है ये कॉपी करने के लिए यूज़ की जाती है। कंट्रोल प्लस वी जो है ये यूज़ की जाती है पेस्ट करने के लिए। ये सारी इंपॉर्टेंट है, याद रखें। इस तरह के क्वेश्चन आपके डिज़ाइन डिज़ाइन हो रहे हैं आपके एग्जाम में, सो आप ये भी याद रखें। सो ये थे सारे क्वेश्चंस जो DELHI POLICE CONSTABLE की 27 नवंबर 2020 की सेकंड शिफ्ट में पूछे गए हैं। इसमें हमने सत्ताईस प्लस पाँच बत्तीस क्वेश्चंस को कवर किया है। अगर आपके पास इसके अलावा क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप पर सेंड कर सकते हो, चौरासी तीन सौ अठहत्तर चौरंजा जीरो उनानवे ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर अपने जो क्वेश्चंस है वो सेंड कर सकते हो। अगली जो वीडियो होगी उसमें बाकी जो बचे हुए क्वेश्चंस होंगे वो भी शामिल कर दिए जाएंगे। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डायरेक्ट आप टेलीग्राम चैनल पर विजिट करके सभी पीडीएफ्स को वहां से डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Wifi Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करना है, ताकि इस तरह की जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं वो आपको एक्स्ट्रा नॉलेज के साथ सबसे पहले हमारे चैनल पर प्रोवाइड कर दी जाएँ। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसमें जो भी क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं वो हंड्रेड परसेंट रियल थे, वही क्वेश्चन इंक्लूड किए गए थे जो स्टूडेंट्स के द्वारा सेंड किए गए थे। So thank you so much.